Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे bharwa karela. इसको बिना उबाले हम थोड़े से तेल में फ्राई करके बनाएंगे। बहुत टेस्टी बनता है और ज़रा सा भी कड़वा नहीं लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसको इस तरीके से थोड़ा थोड़ा दोनों साइड से काटते हुए हम इसको छील लेते हैं। तो इस तरीके से हम चाकू की हेल्प से इसको बाहर बाहर से छील लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से सारे करेले हमने छील लिए हैं। अब जो हम इसके अंदर बीज होता है वो निकालेंगे। तो थोड़ा सा छोड़ के हम इसको बीज से ऐसे काटेंगे और चम्मच की उल्टी साइड से आसानी से हम इसके बीज को निकाल के अलग कर लेंगे। तो सारे बीज हम इससे निकाल के इसको एकदम साफ़ करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम सभी करेलों के बीज निकाल लेंगे। अब इसका मसाला बना के तैयार करते हैं। तो कढ़ाई में मैंने डाल दिया थोड़ा सा तेल। तेल जब गर्म हो तब इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। और अब इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। इसको भी हम फ्राई कर लेते हैं। और अब डालेंगे हम इसमें कुछ सूखे मसाले, जिसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच धनिया, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच अमचूर पाउडर और आधा चम्मच नमक। इन सभी मसालों को अच्छे से मिला लेते हैं। और अब इसमें डाल देते हैं ये कटे हुए टमाटर और कटी हुई हरी मिर्च। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर को बारीक काट लिया था। अब इसको हम दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक्कन लगाकर पकने देंगे। तो देखिए, दो मिनट के बाद टमाटर भी अच्छे से पक गए हैं। मसाला हमारा बनके तैयार है। और अब ऊपर से हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए, मसाला ठंडा हो चुका है। अब करेले के अंदर हम इसको भर लेते हैं। तो इस तरीके से चम्मच की हेल्प से हम करेले में मसाले को भरेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला हमने इसमें नहीं भरना है। तो इस तरीके से मसाले को हल्का हल्का उंगली से प्रेस करते हुए हम करेले के अंदर भर लेंगे। तो इसी तरीके से हम सभी करेलों में पहले मसाला भर के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए देखिए हमने यहाँ पे सभी करेलों में मसाले को भर लिया है। अब जो ये धागे की जो रील आती है, सिलाई वाली धागे की, इसी धागे से हम इस तरीके से करेले को बाहर से अच्छे से लपेट लेंगे, जिससे कि ये फ्राई करते टाइम खुलेगा नहीं। अगर ये अगर हम इसको ऐसे लपेटेंगे नहीं तो ये फ्राई करते टाइम खुल जाएगा और सारा मसाला हमारा बाहर निकल जाएगा, जिससे karela एकदम ख़राब हो जाएगा। तो इसी तरीके से सभी करेलों में हम अच्छे से धागे को लपेट लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से। अब इसको फ्राई करते हैं। तो पैन में मैंने डाल दिया है तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम उसमें डालेंगे ये करेले।
और सभी करेले हम तेल में डाल के इनको ढक्कन लगाकर पकाएंगे। तो इनको हम हर दो तीन मिनट में हमने इन्हें पलट पलट के तलना है। तो देखिए ऐसे ही हर दो दो मिनट में हमने इनको एक बार इस तरीके से पलट लेना है। जब हम इनको पलट पलट के बनाएंगे तभी ये टेस्टी बनेंगे और चारों तरफ से ये अच्छे से फ्राई होंगे, जिससे कि इनका कड़वापन जो है एकदम ख़त्म हो जाएगा और खाने में भी ये टेस्टी लगेंगे। तो इसी तरीके से हम इनको पंद्रह बीस मिनट के लिए फ्राई करेंगे और बीच-बीच में इनको हम पलटते रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर बीस मिनट हो चुके हैं। तो लो फ्लेम पर ही मैंने इनको फ्राई करके बनाया है। देखिए ये चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए ये लगभग बनके तैयार हैं, एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं ये। देखिए अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं हम और इनको प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारे करेले बनके तैयार हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं, ज़रा सा भी कड़वे नहीं लगते। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।